Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं राउंड टू जो State Quota है उसमें आपका जो फीस है और जो बच्चे State Quota round one या जो ए आई क्यू राउंड वन में पार्टिसिपेशन कर चुके हैं उनकी फ़ीस रिफंड का किस तरह से प्रोसेस होगा। तो ये काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि उन्होंने राउंड टू counselling में पार्टिसिपेशन कर लिया है और अब उन्होंने कॉलेज ज्वाइन नहीं करना है या उनको सीट नहीं मिली है, तो उसमें फ़ीस रिफंड का प्रोसेस क्या होगा और किस किस मोड से उन्होंने फ़ीस पेमेंट किया है और उसका क्या क्या रिफंड प्रोसेस है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक स्टेट का रिफंड का प्रोसेस का पूरा नोटिफिकेशन दिखाऊंगा, उसके बाद हम हर स्टेट्स का जो होगा उसका डिस्कशन करेंगे कि what will be the process of fees refund process for NEET counselling. So friends, ये जो अपडेट आया है, ये अभी जो सबसे पहला फ़ीस रिफंड का अपडेट आया दोस्तों वो आया है राजस्थान स्टेट के लिए। तो राजस्थान स्टेट ने एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिलीज़ की है फ़ीस रिफंड के लिए। तो उन्होंने लिखा है दोस्तों कि कैंडिडेट, जिन इस कैंडिडेट ने राउंड वन की counselling से रिज़ाइन कर दिया है या रिज़ाइन करना चाहते हैं, उनको जो रेस्पेक्टेड मेल आईडी आप स्क्रीन पे देख सकते हो, candidate willing to resign from Rajasthan state round one seat must send an email from और his her registered mail ID on the concerned allocated college to copy chairman. मतलब उनको करना क्या है कि जो बच्चे भी अपने राउंड वन की सीट छोड़ना चाहते हैं उनको कंसर्न कॉलेज में एक मेल करना है और उसके साथ कॉपी करना है इस मेल आईडी को, इसको सीसी में डालना है, टू में आपको रेस्पेक्टिव कॉलेज को डालना है और सीसी में इसको डालना है। जैसे आप इसको करोगे दोस्तों, उसके बाद आपको करना क्या है, आपको जैसे आपने फ़ीस पेमेंट की थी तो आपके पास एक फ़ीस रिसिप्ट होगी, उसको लेके आपको गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर में जाना है एक तारीख के बाद। एक तारीख के बाद आप कभी भी जा सकते हो गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर में। तो जैसे आप वहाँ पे जाओगे तो आपको मतलब करना क्या है कि सबसे पहले आपको मेल करना है। मेल करने के बाद आपको फ़ीस रिसिप्ट है उसको लेके इस कॉलेज में जाना है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप कॉलेज में जाओगे तो आपको वो मेल दिखाना है कि आपने क्या मेल किया था और आपने अपना सारा वहाँ पे डिटेल देना है कि मेरी NEET की rank ये थी और मेरे को ये कॉलेज अलोकेट हुआ है और मेरे को इसको छोड़ना है इस कॉलेज को, और ये सब डिटेल आपको सबमिट करनी है जयपुर डेंटल कॉलेज में। उसके बाद दोस्तों उन्होंने लिखा है कि if the fees has been paid by D D the same will be return on the concern candidate at government dental college Jaipur. अगर आपने अपनी फ़ीस डीडी के थ्रू सबमिट की है तो आपको ही जो, आ, जो अमाउंट है वो आपको जयपुर डेंटल कॉलेज से मिल जाएगी। तो मतलब वो क्या करेंगे, आपने डीडी दिया, कॉलेज में डीडी पहुंच चुका होता है तो जयपुर डेंटल कॉलेज आपको एक नया डीडी इशू करेगा जिसमें आपको जो रिफंड फीस है वो लिखी होगी, फिर वो आपके उस डीडी को आप अपने अकाउंट में जमा कराओगे तो आपको मिल जाएगा। लेकिन आपको फिजिकली जयपुर डेंटल कॉलेज में रिफंड के लिए जाना होगा। उसके साथ साथ दोस्तों इन्होंने यहाँ लिखा है कि if fees has been paid through the online transaction mode then fees shall be return to the concern allotted college in In such a case the candidate should contact the concern allocated college for refund the process. तो दोस्तों दो तरह से फीस जमा होती है। डीडी का आपको बिल्कुल क्लियर हो गया, जो बच्चों ने डीडी से सबमिट किया उनको जयपुर डेंटल कॉलेज जाना है। जिन बच्चों ने ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट किया है तो उनका जिस कॉलेज में उनका सिलेक्शन हुआ है, जिस कॉलेज में उनको राउंड वन में सीट्स मिली हैं, उस कॉलेज में जाके आपको वहाँ पे फॉर्म फिलअप करना होगा, तब आपकी फ़ीस जाके वहाँ से रिफ़ंड होगी। तो बेसिकली जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं उनको रेस्पेक्टिव कॉलेज में कांटेक्ट करना है। जिन्होंने डीडी के थ्रू दोस्तों ये पेमेंट करी है उन बच्चों को जयपुर डेंटल कॉलेज में जाना है। तो लगभग सेम काइंड का प्रोसेस होने वाला अदर स्टेट्स के लिए। अगर अदर स्टेट्स में भी आप हो तो उसमें करना क्या, अगर आपका ऑनलाइन है तो जिस कॉलेज में आपका सिलेक्शन है सबसे पहले वहाँ पे कांटेक्ट करो, वहाँ आप एक मेल ड्रॉप करो कि मुझे राउंड इस राउंड में मेरा लोकेशन हुआ है और इस राउंड की मुझे सीट छोड़नी है, तो आप मुझे रिफ़ंड का प्रोसेस बताइए, तो वो आपको रिफ़ंड की इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों ये अपडेट थी जयपुर के स्टूडेंट्स के लिए जो मैंने आपको यहाँ पे बताई कि what all the all the process कि आपको किस तरह से आपका रिफ़ंड मिल सकता है। तो दोस्तों मिलता हूँ एक नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए all the best for your counselling.